मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार मन की बात के इस 98 एपिसोड में आप सभी के साथ जूड़कर मुझे बहुत खुशी हो रही है सेंचुरी के तरब बढ़ते इस सफर में मन की बात को आप सभी ने जन भागिदारी के अभिविक्ति का अध्धुत प्लेट्फ़म बना दिया है हर महिने लाखो संदिशों में कितने ही लोगों के मन की बात मुझ तक पहुंचती है आप अपने मन की शक्ति तो जानते ही है वैसे ही समाज की शक्ति से कैसे देश की शक्ति बढ़ती है कि हमने मन की बात के अलग-अलग एपिसोड में देखा है, समझा है और मैंने अनुभव किया है, स्विकार भी किया है मुझे वो दिन याद है जब हमने मन की बात में भारत के पारंपारी खेलों को प्रोच्छान की बात की थी तूरंट उस समय देश में एक लहर से उड़ गई भारतिये खेलों के जुढने की, इनमे रमने की, इने सीखने की मन की बात में जब भारती खिलोनों की बात हुई तो देश के लोगों ने इसे भी हातो हात बढ़ावा दे दिया अब तो भारती खिलोनों का इतना क्रेज हो गया है कि विदेशों में भी इनकी डिवान बहुत बढ़ रही है जब मन की बात में हमने स्टोरी टेलिंग की भारतिय विधाओं पर बात की तो इनकी प्रसिद्धी भी दूर दूर तक पहुँच गई लोग जादा से जादा भारतिय स्टोरी टेलिंग की विधाओं की तरफ आकर्शित होने लगे साथियों आपको याद होगा सरदार पटेल की जेंती यानि एकता दिवस के अवसर पर मन की बात में हमने तीन कॉंप्रिटिशन की बात गी थी ये प्रतियोगी ताएं देश भक्ति पर गीत लोरी और रंगोली इससे जुड़ी थी मुझे ये बताते हुई एक खुशी है देश भर के साथ सो से अधिक जीलों के पाँच लाग से अधिक लोगों ने बढ़ चड़कर के इसमें हिस्सा लिया है बच्चे बड़े बुजूर सभी ने इसमें बढ़ चड़कर भागीदारी की और विश्चे अधिक भाशाओं में अपनी एंट्रिस बेजी है इन कंपेटिशन्स में भाग लेने वाले सभी प्रतिभाग्यों को मेरी और से बहुत बहुत बढ़ाई है आपने से हर कोई अपने आप में एक चेंपियन है कला साधक है आप सभी ने यह दिखाया है कि अप अपने देश की विविदता और संस्कृति के लिए आपके रदे में कितना प्रेम है साथियों आज इस मोके पर मुझे लता मंगेश कर जी लता दिदी की याद आना बहुत स्वाभाविक है क्योंकि जब यह प्रतियोगीता प्रारंभ हुई थी उद्दन लतादीदी ने ट अगर किया था कि वे इस परधा में जुरूर जुड़े साथियों लोरी राइटिंग कंपडिशन में है पहला पुरसकार करनाटका के चामराज नगर जीने के बी एम मंजुनाजी ने जीता है इन्हें ये पुरसकार कंड़ में लिखी उनकी लोरी मलगू कंदा के लिए मिल लिखने की प्रेणा इन्हें अपनी मा और दादी के लिखाये लोरी गितों से मिली आप इसे सुनेंगे तो आपको भी आनंद आएगा मलगू कंद मलगू कूसे मलगू नन्न जान मरिये हगलू कलेदू इरूलू नेरेदू निदिर देवे बरुवलैया तारे गड़ तोट दिन्द कनस कोई दू तरू वड़ैया मलगू कंद मलगू कूसे जो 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 असम्मे कामरूप जिल्दे के रहने वाले दिनेश गोवाला जी ने इस प्रतियोगीता में सेकंड प्राइज जीता है इन्होंने जो लोरी लिखी है उसमें स्थानियक मिट्टी और मेटल के बरतन बनाने वाले कारीगरों के पॉपिलर क्राप की छाप है कोहार कोकाए मुनाती आनीसे मुनाती आसे नूकी खुली साई देखीलू कोहार और मुनाती मुनाते आसे बान बाती आमारे मोहिनाई कोहारो खुधी साई कीनुई बान बाती गीतों और लोरी की तरही रंगोली कॉंपुटिशन भी काफी लोग पुरिय रहा इसमाई हिस्सा लेने वालोंने एक से बढ़कर एक सुन्दर रंगोली बना कर भेजी इसमें बिनिंग एंट्री पंजाब के कमल कुमार जी की रही इन्होंने नेता जी सुभासिंदर बोस और अमर शहीद वीर भगसी की बहुत ही सुन्दर रंगोली बनाई महराष्ट के सांगली के सचिन नरेंद्र अवसारी जी ने अपनी रंगोली में जलियावाला बाग उसका नरसमवार और शहीद उधमसी की बहादूरी को प्रदर्शित किया गोवा के रहने वाले गुर्दत वांटेकर जी ने गांधी जी के रंगोली बनाई जबकि पुडुचेरी के मालाती सेलवर्न जी ने भी आजहादी के कई महां सेनानियों पर अपना फोकस रखा देश्भक्ती गीत प्रतिगों गीता कि विजेता टी विजय दुर्गाजी आंध्रपदेश की है उन्होंने ते लूगों में अपने अंट्री भेजी थी वे अपने एक शेत्र के प्रसिद्ध स्वतनत्र दा सेनानी नर्चिमा रेडी गारुजी से काफी प्रेदित रही है आप भी सुनिये विजय दुर्गाजी की एंटिका यहिस्सा ते लूगों के बाद अब मैं आपको मैठिली में एक क्लिप सुनाता हूं इसे दिपक वत्स जी ने भेजा है उन्होंने भी इस प्रतियोगीता में पुरस्का जीता है भारत दुनिया कुशान चैयो भैया हम अर देश महान चैयी तीन बगल चैयी समुद्र सैघेरल उत्तर में कैलाश बलवान चैयी साथियों मुझे उमीद है आपको ये पसंद आई होगी प्रतियोगीता में आई इस तरह की एंट्रीज की लिष्ट बहुर लंबी है आप संस्कृती मंत्राले की वेब साइट पर जाकर इन्हें अपने परिवार के साथ देखें और सुनें आपको बहुत प्रेणा मिलेगी मेरे प्यारे देशासियों बात बनारस की हो शहनाई की हो उस्ताद बिस्मिल्ला खान जी की हो तो स्वाभाविक है कि मेरा ध्यान उस तरब जाएगा ही कुछ दिन पहले उस्ताद बिस्मिल्ला खान युवा पुरसकार दिये गए ये पुरसकार मुजीक और परफॉर्मिंग आर्ट्स के ख्षेतर में उभर रहे प्रतिभाशाली कलाकारों को दिये जाते हैं ये कला और संगीत जगत की लोगपुरियता बढ़ाने के साथ ही इसकी समरुद्धी में अपना योगदान देर हैं इन में वेकलाकार भी शामिल है जिन्होंने उन इंस्टूमेंट्स में नई जान फुकी हैं जिनकी पौफलेरिटी समय के साथ कम होती जा रही थी अब आप सभी इस ट्यून को ध्यान से सुनिये क्या आप जानते हैं एक कौन सा इंस्टूमेंट है संभव है आपको पता न भी हो इस बाद्य यंत्र का नाम सूर सिंगार है और इस धून को पैयार किया है जॉयदिप मुखर जी ने जॉयदिप जी उस्ताद बिस्मिल्ला खान पुरसकार से सम्मानित लिवाओं में शामिल है इस इंस्टूमेंट की धूनों को सुनना पिछले पचास और साथ के दसक से ही दुल्लब हो चुका था लेकिन जॉयदिप सूर सिंगार को फिर से पॉपलर बनाने में जी जान से जूटे हैं उसी प्रकार बहन उपलपू नागमणी जी का प्रयास भी बहुती प्रेरक है जिने मेंडोलीन में कारनाटिक इंस्टूमेंटल के लिए यह पुरसकार दिया रहा है वहीं संगरामसी सुहास बंडारे जी को वारकरी किर्तन के लिए यह पुरसकार मिला है इस लिस्ट में सिर्फ संगीत से जुड़े कलाकारी नहीं है, भी दुर्गा देवी जी ने नुर्त्य के एक प्राचिन शैली करकटम के लिए यह पुरसकार जीता है, इस पुरसकार के एक और विजेता राज कुमार नायक जी ने तेलंगना के 31 जिलों में 101 दिन तक चलने वा लाजकुमार के नाम से जानने लगे हैं, पैरिनी नाट्यम भगवान शीव को समर्पित एक नुर्त्य है, जो काक्तिय डाइनेस्ट्री के दौर में काफी लोगपुरिय था, इस डाइनेस्ट्री की जड़े आज के तेलंगना से जुड़ी है, एक अन्य पुरसकार विजेत साइखों सुर्चंद्रा सुीजी है, ये मैतेई पुंग इंस्ट्रुमेंट बनाने में अपनी महारत के लिए जाने जाते हैं, इस इंस्ट्रुमेंट का मणिपुर से नाता है, पुरंसी एक दिव्यां कलाकार है, जो राजुला, मलुशाही, नेओली, हुडकाबोल, जाग जैसे विविन्न म्यूजिक फॉर्म्स को लोगप्रिय बना रहे हैं, इन्होंने इनसे जुड़ी कई ओडियो रेकॉर्डिंज भी तैयार की है, उत्राखन के फॉक म्यूजिक में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर पुरंसी जीने कई पुरस्कार भी जीते हैं, समय की सीमा के चलते मैं यहां सभी अवर्डिस की बाते भले न कर पाऊं, लेकिन मुझे विश्वास है कि आप उनके बारे में जरूर पढ़ेंगे, मुझे उमीद है कि ये सभी कलाकार परफर्मिंग आर्ट्स को और पॉपिलर बनाने के लिए ग्रास रूस पर सभी को प्र से आगे बढ़ते हमारे देश में, डिजिटल इंडिया की ठाकात कौने कौने में दिख रही है, डिजिटल इंडिया की शक्ति को घर घर पहुंचाने में अलग-अलग एप्स की बड़ी भूमिक आप होती है, ऐसा ही एक एप है, इस संजीवनी, इस एप से टैली कंसल्टे बिमारी के बारे में सलहा कर सकते हैं, इस एप का उप्योग करके अब तक टैली कंसल्टेशन करने वालों के संख्या, दस करोड के आंकड़े को पार कर गई है, अब कलपना कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फरेंस के माद्यम से, दस करोड कंसल्टेशन मरीश और डॉक्टर के सा अध्भूत नाता, ये बहुत बड़ी एच्विमेंट है, इस उपलब्दी के लिए मैं सभी डॉक्टरों और इस सुविधा का लाब उठाने वाले मरीशों को बहुत बहुत बधाई देता हूं, भारत के लोगों ने तकनीक को कैसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया है, ये इसका जीता जाकता उधारन है, हमने देखा है कि कोरोना के काल में इस संजीवनी एप इसके जरिये टैली कंसल्टेशन लोगों के लिए एक बड़ा वरदान साबित हुआ है, मेरा भी मन हुआ कि क्यों ना इसके बारे में मन की बात में हम एक डॉक्टर और एक मरीज से बात करें, समवात करें और आप तक बात को पहुचाएं, हमें जाने की कोशिस करें कि टैली कंसल्टेशन लोगों के लिए आखिर कितना प्रभावी रहा है, हमारे साथ सिक्किम से डॉक्टर मदन मनिग जी है, डॉक्टर मदन मनिग जी रहने वाले सिक्किम के ही है, लेकिन वोन और अबीबेस धन्वाज से किया, और फिर बनारस हिंडी उनिवर्सिटी से एमडी किया, वो ग्रामिन इलाकों के सेक्ड़ों लोगों को टैली कंसल्टेशन दे चुके हैं, नमस्कार, नमस्कार मदन मनिग जी, जी, नमस्कार सेर, मैं नरेंद्र मोधि बोल रहा हूं, जी, मैं बनारस में पड़ा हूं, अपना मेडिकल एजुकेशन में हुआ, जी, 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 तो जब आप बनारस में थे, तपका बनारस, और आज बदला हुआ, बनारस कभी देखने गए अग नहीं गए, जी, प्रदर मित्री जी, मैं जा नहीं पाया हूं, जबसे मैं, वापस सिक किमाया हूं, लेकिन मैंने सुनाया कि काफी बदल गया है, तो कितने साल हो गए आपको बनारस छोड़े, बनारस 2006 से छोड़ा हूँ, ओ, फिर तो आपको जुरूर जाना चाहिए, जी, जी, आचा मैंने फोन तो इसलिए किया कि, आप सिकीम के अंदर, दूर सुदूर जाना चाहता हूँ, जी, जरा मुझे बताईए, क्यासा अनुभा हो रहा है? वह लोग हम लोग से connect करवा देते हैं, और हम लोग का जो पुराने उनके बीमारी हैं, उनकी रिपोर्टस, उनका अभी का present condition, सारी चीजें हम लोग को बता देते हैं. याने document transfer करते हैं जी जी document transfer भी करते हैं और अगर transfer नहीं करते के तो वो पढ़के हम लोग को बताते हैं महां का wellness center का डॉक्टर बताता है जी wellness center में जो CHO रहता है community health officer और जो पेशंट है वो अपनी कठिनाईाआ आपको सिधी बताता है पेशंट भी कठिनाईं हमको बताता है फिर पुराने रेकौर्ड देखे फिर अगर कोई नई चीजी हम लोग को जानना है जैसे किसी का chest auscultate करना है, अगर उसको पैर सूजा है कि नहीं, अगर CHO ने नहीं देखा है, तो हम लोग उसको बोलते हैं कि जा के देखो, सूजन है नहीं है, आख देखो, एनीमिया है कि नहीं है, उसका अगर खासी है तो chest को auscultate करो और पता करो कि वहाप पे sounds है कि नहीं आप voice call से बात करते हैं या वीडियो call का भी उप्यो करते हैं? जी, वीडियो call का उप्यो करते हैं. तो आप patient को भी देखते हैं? पेशन को क्या feeling आता है? पेशन को अच्छा लगता है क्योंकि डॉक्टर को नजदिक से वह देख पाता है, उसको confusion रहता है कि उसका दवा पेशन होते हैं वो diabetes, hypertension के आते हैं और एक diabetes और hypertension के दवा को चेंज करने के लिए उसको डॉक्टर मिलने के लिए कि इतना दूर जाना पड़ता है, लेकिन टेली कंसल्टेशन के थो वहीं मिल जाता है, और दवा भी health and wellness center में free drugs initiative के थो मिल जाता है, तो वहीं से दवा भी लेक देखता नहीं है, इसको संतोस नहीं होता है, और डॉक्टर को भी लगता है जरा मरीज को देखना पड़ेगा, अब आसारा इस टेली कंसल्टेशन होता है, तो डॉक्टर को क्या फिल होता है, पेशन को क्या फिल होता है, जी वो हम लोग को भी लगता है, कि अगर पेशन को लगता है कि डॉक्टर को देखना चाहिए तो हम लोग को जो जो चीजें देखना है वह हम लोग ŚL के वीडियो में हम लोग देखने के लिए बोलते हैं और कभी-कभी तो पेशएंट को तबए आप वाग नहें आपैसिंट को भी स creativity करता हूं तो फाइल के साथ-साथ पेशेंट को भी देखना मेरे लिए बहुत अच्छा सुख परता है है कितने पैसेंट आप बहुत कंसुलेशन पेशेंट के साथ हुआए अभी तक मैंने 536 तो आपको काफी उसमें महारत आ गई है जी अच्छा लगता है देखने में चलिए मैं आपको सुखामनाई देता हूँ टेक्नोलोजी का उप्योग करते हुए आप सिक्किम के दूर सुदूर जंगलों में पहडों में रहने वाले लोगों की इतनी बड़ी सिवा कर रहे हैं और की बात है कि हमारे देश के दूर दरार ख्षित्र में भी टेक्नोलोजी का इतना बढ़िया उप्योग हो रहा है चलिए मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत बढ़ाई साथियों डॉक्तर मदन मनी जी की बातों से साफ है कि इस संजीवनी एप किस तरह उनकी मदद कर रहा है डॉक्तर मदन जी के बात अब हम एक और मदन जी से जूड़ते हैं यह उत्तर पदेश के चंदोली जिल्ले के रहने वाले मदन मोहन लाल जी है अब ये भी संजीवनी है कि चंदोली भी बनारस से सٹा हुआ है आईए मदन महुंजी से जानते हैं कि इस अंजीमनी को लेकर एक मरीज के रूप में उनका अनुभव क्या रहा है मदन महुंजी पुणाम नमस्कार नमस्कार अच्छा मुझे बताया गया है कि आप डायबिटीस के मरीज हैं और आप टेकनोलोजी का उप्योग करके टेली कंसल्टेशन करकर के अपनी बीमारी के समन में मदद लेते हैं एक पेशन के नाते एक दर्दी के रूप में मैं आपके अनुभव सुनना चाहता हूं ताकि मैं देश्वासियों तक इस बात को पहुंचाना चाहूं कि आज की टेकनोलोजी से हमारे गाउं में रहने वाले लोग भी किस प्रकार से इसका उप्योग कर सकते हैं जरा बताई ये कैसे करते हैं ऐसा है सर कि हास्पीटले दूर हैं और जब डियाबिटीज हमको हुआ तो हमको जब पांचा किलिमेटर दूर जाकर इलाज करना पड़ता था दिखाना पड़ता था अजब से दिवस्तार आप दरा बनाई गई है इससे हैं कि हमारा जांच होता है हमको बाहर के डाक्टरों पता हो दो दोक्टर को देखते हैं कि दोक्टर बदलते जाते हैं और डॉक्तर आपको जो देते हैं वह पूरा फाइदा होता होता है अपने सामने डॉक्टर को मिलते हैं तो एक विश्वास बनता है चलो भई डॉक्टर है उनने मेरे नाड़ी देख ली है अखे देख ली है मरा जीब को भी चेक कर लिया है तो एक अलग feeling आता है और अपना ऐसे कि हमको जहां परिशानित पिजादना पड़ता था गाड़ी भाड़ा देना पड़ता था वहां लाइन लगाना ना पड़ता था और सारी से घर बैठे बैठे में दई हैं चलिए मदन महान जी मेरी तरब से आपको बहुत सुबकामना है उमर के इस पड़ाव पर भी आप टेकन साथियों देश के सामान ये मानवी के लिए मद्यंबर के लिए पहडी खेत्रों में रहने वालों के लिए इस अंजिवनी जीवन रक्षा करने वाला एब बन रहा है ये हैं भारत की डिजिटल क्रांति की शक्ति और इसका भरभाव आज हम हर खेत्र में देख रहे हैं भारत के UPI की थागत भी आप जानते ही हैं दुनिया के कितने ही देश इसकी तरफ आकरशित हैं कुछ दिन पहले ही भारत और सिंगापूर के बीच UPI Pay Now Link लांच किया गया अब सिंगापूर और भारत के लोग अपने मुबाइल फून से उसी तरफ पैसे ट्रांस्फर कर रहे हैं जैसे वे अपने अपने देश के अंदर करते हैं मुझे खुशी है कि लोगों ने इसका लाग उठाना शुरू कर दिया है भारत का इसन जीवनी एप हो या फिर UPI ये इस अफ निविंग को बढ़ाने में बहुत मददगार साबित हुए हैं मेरे प्यारे देश वास्यों जब किसी देश में बिलुप्त हो रहे किसी पक्षी की प्रजाती को किसी जीवन्तु को बचा लिया जाता है तो उसकी पूरी दुनिया में चर्चा होती है हमारे देश में ऐसी अनेकों महान परंपराय भी हैं जो लुप्त हो चुकी थी लोगों के मन मस्तित से हट चुकी थी लेकिन अब इन्हें जनभागेदारी की सक्ति से पुनर जीवित करने का प्रयास हो रहा है तो इसकी चर्चा के लिए मन की बात से बहतर मन्च और क्या होगा अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो जानकर वाकई आपको बहुत प्रसंदता होगी विरासत पर गर्व होगा अमेरिका में रहने वाले स्रिमान कंचन बैनर जी ने विरासत के सवरक्षन से जुड़े ऐसे ही एक अभियान की तरफ मेरा ध्यान आकरचित किया है मैं उनका अभिनंदन करता हूँ साथियों पस्चिम बंगाल में हुगली जिरे के बांस बेदिया में इस महिने त्रिवेनी कुम्भो महोत्सोग का आयोजन किया गया इसमें आठ लाग से जादा सरधालू शामिल हुए लिकिन के आप जानते हैं कि ये इतना विशेश क्यों इसलिए क्योंकि इस प्रथा को साथ सो साल के बाद पुनर जीवित किया गया है यूं तो ये परंपरा हजारों वर्स पुरानी है लेकिन दुर्भाग्य से साथ सो साल पहले बंगाल के क्रिवेनी में होने वाला ये महोत्सोग बंध हो गया था इसे आजादी के बाद किया जाना चाहिए था लेकिन वो भी नहीं हो पाया दो वर्स पहले स्थानिय लोग और त्रिवेनी कुम्भो पुरिशालोना स्वमिति के माध्यम से ये महोत्सव फिर शुरू हुआ है मैं इसके आयोजन से जुड़े सभी लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं आप सिर्फ एक परंपरा को ही जीवित नहीं कर रहे हैं बलकि आप भारत की सांस्कृतिक विरासत की भी रक्षा कर रहे हैं साथियों पस्चिम मंगाल में त्रिवेनी को सदियों से एक प्रवित्र स्थल के रुप में जाना जाता है इसका उलेक विभिन्य मंगल काव्य वै एतियासिक दस्ताविजों से यह पता चलता है कि कभी ये ख्षेत्र संस्कृत शिक्षा और भारतिय संस्कृत का केंद्रता कई संति से माग संक्रांती में कुम्पस नान के लिए पवित्र स्थान मानते हैं त्रिवेनी में आपको कई गंगा घाट शूमंदीर और टेरा वास्तुकला से सजी प्राचीन इमारतें देखने को मिल जाएगी त्रिवेनी की विरासत को पुनर्स्थापित करने और कुम्पर्मप्रा के गवरों को पुनर्जीवित करने के लिए यहां पिछले साल कुम्ब मेले का आयुजन किया गया था साथ सद्यों बाद तीन दिन के कुम्ब महास्नान और मेले ने इस खेत्र में एक नई उर्जा का संचार किया है तीन दिनों तक हर रोज होने वाली गंगा आरती, रदराविशेक और यगन में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए इस बार हुए महलसव में विभिन आस्रम, मठ और अखाडे भी शामिल थे बंगाली परंपराओं से जुड़ी विभिन विधाएं जैसे किर्तन, बावुल, गोडियो नुर्तो, स्रीखोल, पोटेरगान, छोवुनाच, शाम के कारकम में आकरशन का केंदर बने थे हमारे युवाओं को देश के सुनरे अतीच से जोडने का एक भौती सरानिय प्रयास है भारत मैसी कई और प्रैक्टिसिज हैं जिने रिभाईव करने की जरूरत है मुझे आशा है कि इनके अबाले में होने वाली चर्चा लोगों को इस दिशा में जरूर पेडित करेगी मेरे प्यार देशवासियो स्वच्च भारत अभ्यान ने हमारे देश में जन भागिदारी के माइने ही बदल दिये है देश में कहीं पर भी कुछ स्वच्चता से जुड़ा हुआ होता है तो लोग इसकी जानकारी मुझे तक जरूर पहुच आते हैं ऐसे ही मेरा ध्यान गया है हर्याना के युवाओं के एक स्वच्चता अभियान पर उन्होंने युवा स्वच्चता एवं जन सेवा समीति नाम से एक संगठन बनाया इस समीति से जुड़े युवा सुभए चार बजे बिवानी पहुंच आते हैं शहर के अलग-अलग स्थलों पर ये मिलकर सफाई अभियान चलाते हैं ये लोग अब तक शहर के अलग-अलग इलकाओं से कई टन कुड़ा साप कर चुके हैं साथियों स्वच्च भारत अभियान का एक महत्वपुन आयाम वेश्ट वेल्थ भी है ओडिसा के केंदरपाड़ा जिले की एक बहन कमला मोहराना एक स्वयम सहायता समू चलाती है इस समू की महला है दूद की थैली और दूसरी प्लास्टिक पैकिंग से टोकरी और मोबाइल स्टेंड जैसी कई चीज़े बनाती हैं ये इनके लिए स्वच्चता के साथ ही आबदनी का भी एक अच्छा जरिया बन रहा है हम अगर ठान ले तो स्वच्च भारत में अपना बहुत बड़ा योगनाद दे सकते हैं कम से कम प्लास्टिक बैक की जगह कपड़े के बैक का संकल्प तो हम सबको ही लेना चाहिए आप देखेंगे आपका ये संकल्प आपको कितना संतोस देगा और दूसरे लोगों को जरूर प्रेरित करेगा मेरे प्यारे देश वासियों आज हमने और आपने साथ जुड़कर एक बार फिर कई प्रेनादाई विश्वों पर बात की परिवार के साथ बैठ करके उसे सुना और अब उसे दिन भर गुन गुनाएंगे भी हम देश की करमड़ता की जितनी चर्चा करते हैं उतनी ही हमें उर्जा मिलती हैं इसी उर्जा प्रभा के साथ चलते चलते आज हम मन की बात के 98 एपिसोड के मुकाम तक पहुँच गए हैं आजसे कुछ दिद्बाद ही होली का त्योहार है आप सभी को होली की शुपकामना है हमें हमारे त्योहार वोकल्प और लोकल के संकल्प के साथ ही मनाने हैं अपने अनुभोवी मेरे साथ सेर करना न भूलिएगा तब तक के लिए मुझे विधा दीजिए अगली बार हम फि आकाश्वानी और दूर्दशन के सभी चैनल ओपर मन की बात के प्रादेशिक भाशाओं में अनुवात का पुन्हेप्रसारान आप सुन सकते हैं रात आठ बजे आकाश्वानी और दूर्दशन के सभी प्रादेशिक चैनल ओपर